दोस्तों, Indian renewable energy development agency limited यानी ireda की बात करें तो यहाँ पे हमारे सामने आज ज़बरदस्त तेज़ी का वातावरण बना हुआ है। अपर सर्किट लग गया टेन परसेंट का। इसके पीछे जो रीजन है उसको समझेंगे। साथ में हमारे पास म्यूचुअल फंड की लेटेस्ट शेयर होल्डिंग पैटर्न आ चुके हैं दिसंबर की। किस किस म्यूचुअल फंड ने कितना निवेश किया है इंडियन renewable energy में, उसको जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। साथ में मार्केट एक्सपर्ट की क्या राय है, क्या इस लेवल पे प्रॉफिट बुक करके निकल जाना चाहिए या फिर फ्रेश खरीदारी करनी चाहिए, क्या स्टॉक आने वाले समय इससे भी शानदार रिटर्न दे सकता है। वैसे तो ये बहुत ज़बरदस्त रिटर्न दे चुका है, बड़ी तेज़ी बनी थी उस लेवल पे पहुंचा था स्टॉक, उसके बाद काफ़ी नीचे भी आया, लेकिन अब फिर से एक फ्रेश हाई बनाने को बिल्कुल स्टॉक तैयार है। क्या करना चाहिए इस समय ireda में, जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले आज के कारोबार की बात कर ले। स्टॉक की शुरुआत हुई 111 पर, पॉजिटिव शुरुआत हुई। कल फ्राइडे की क्लोजिंग थी 110 के आसपास और यही दिन भर का लो है। जो हाई बना वो सीधा 121.80 जहाँ पे 10% का अपर सर्किट लग गया। लेकिन इसके बीच में काफ़ी भारी वॉल्यूम में कामकाज भी हुआ है, लोगों ने जम के खरीदारी की और इसी वजह से यहाँ पे अपर सर्किट लगा है। और यहाँ पे ireda की बात नहीं, दूसरे जो शेयर भी देखें अगर आप, रेलवे के शेयरों में तूफानी तेजी आई हुई है। आईआरएफसी में बहुत ज़बरदस्त तेजी है। अगर आपको आईआरएफसी के बारे में अच्छे से जानना है कि स्टॉक कहाँ तक जा सकता है तो ऑलरेडी इस पर हमारा वीडियो बन चुका है, वो वीडियो आपको जाके जरूर देखना चाहिए। आगे की क्या संभावना बन रही है, कहाँ तक आईआरएफसी जा सकता है। और ireda की बात करें तो यहाँ पे संभावना बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है। सबसे जो बड़ी बात है, बाजार में भी शानदार तेजी बनी हुई है। बाजार ने आज ऑल टाइम हाई बना दी है। अभी ये देख सकते हो कि अपर सर्किट इसमें लगा हुआ है, बाजार अभी शुरू है, लगभग ढाई बजे के आसपास का टाइम है। इसकी परफॉर्मेंस देखें तो 111 इंट्राडे का लो है, हाई 121.80 का है। अब इसका 52 वीक का जो लो है, यानी जो आईपीओ की जो प्राइस थी जिस पे आईपीओ दिया गया वो बत्तीस रुपये और जो हाई बना था 123 का है। तो फिलहाल अपनी ऊपरी प्राइस से एक डेढ़ रुपये ही बाकी रह गया है, यानी उस लेवल तक आराम से स्टॉक जा सकता है। हो सकता है कि कल बाजार खुलते ही एक फ्रेश हाई बन जाए, क्योंकि आज अपर सर्किट है तो कल डेफिनेटली तेजी के साथ ही शुरुआत होगी तो यह ऊपर जाएगा। ऑल टाइम लो रेंज 50 के जब लिस्टिंग हुई थी और ये 123 तक पहुंचा है। काफ़ी ज़बरदस्त रिटर्न दिया। आज बहुत दिन के बाद वॉल्यूम ज़बरदस्त बढ़ा है अपर सर्किट के बावजूद भी। पिछले एक महीने पहले इसका सेवन करोड़ का वॉल्यूम था, टू करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। वन वीक पहले फोर करोड़ का वॉल्यूम हुआ था, वन करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। और कल मतलब फ्राइडे को टेन करोड़ का वॉल्यूम हुआ था, फोर करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। और आज अभी देख लो कि सर्किट के बावजूद ट्वेंटी करोड़ का ज़बरदस्त वॉल्यूम हो चुका है, यानी वॉल्यूम में बड़ा उछाल है। उसकी परफॉर्मेंस को देखें तो आठ जनवरी का स्टॉक वन हंड्रेड थ्री के आसपास था, जहाँ पे वन पॉइंट वन परसेंट की गिरावट हुई। नौ जनवरी की बात करें तो क्लोजिंग वन हंड्रेड थ्री के आसपास रही, जहाँ पे पॉइंट सिक्स परसेंट की गिरावट हुई।
और अगर हम बात करें 10 जनवरी की तो 102 के आसपास क्लोजिंग थी, जहाँ पे 0.5 परसेंट की गिरावट रही, यानी लगातार तीन ट्रेडिंग सेशन में गिरावट हो रही थी। लेकिन 11 जनवरी को पॉजिटिव क्लोजिंग देखी। स्टॉक तो 103 के आसपास ही था, जहाँ पे 0.6 परसेंट की मामूली सी तेजी बनी। लेकिन फ्राइडे को 12 जनवरी को ज़बरदस्त तेजी बनी, स्टॉक सीधा 110 पर पहुंच गया 7.1 परसेंट की बम्पर तेजी के साथ। और आज दूसरा दिन है जब शानदार तेजी बनी, यानी दो ट्रेडिंग सेशन में लगभग 17-18 परसेंट की शानदार तेजी। अब आप देख सकते हो कि यह एक बड़ा मल्टीबैगर साबित हुआ लोगों के लिए। कंपनी ने अपने क्वार्टर थ्री के लिए रिजल्ट की डेट ऐलान कर दी है। 20 तारीख यहाँ पे हमारे सामने रिजल्ट होगा और रिजल्ट बेहतर रहने की पूरी उम्मीद है। लगातार पिछले कई सालों से हम देख रहे हैं रिजल्ट अच्छा ही आ रहा है, चाहे क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस में देख ले या ईयर ऑन ईयर बेसिस में देखें तो रिजल्ट में कोई कमी नहीं रह रही है और इस बार भी बेहतर रिजल्ट की पूरी उम्मीद है। अब यहाँ पे देख सकते हो कि ireda को लेकर आनंद राठी के जो टेक्निकल एनालिस्ट है गणेश डोंगरे, वो काफ़ी ज़्यादा बुलिश है। उनके हिसाब से स्टॉक ने एक फ्रेश ब्रेकआउट दिया है। Stock A one hundred seven से वन हंड्रेड एट के आसपास आया और कंटिन्यूसली अगर रैली जारी रहेगी तो ये 108 से 120 तक जा सकता है। उनके हिसाब से ये लेवल में तेज़ी की संभावना बनी और बिल्कुल आप देख सकते हो कि आज इसने 120 को क्रॉस ही कर लिया है। तो बिल्कुल पॉजिटिव माहौल बना हुआ और उनके हिसाब से ये जो रैली बनी है ये आने वाले समय जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस है 126 का पहला है और इसको पार करते ही 130 का रेजिस्टेंस सेकंड मिलेगा, यानी 130 तक स्टॉक जा सकता है। तो स्टॉप लॉस 110 का लगा के आपको इसमें खरीदारी करनी चाहिए, 130 का टारगेट देखने को मिल सकता है, ये आनंद राठी की तरफ से कहा गया है। दूसरी तरफ अगर आप देखें तो प्रभुदास लीलाधर की तरफ से भी यहाँ पे खरीदारी की सलाह दी जा रही है। यहाँ पे देख सकते हो कि उन्होंने कहा है कि जिस तरह से एक बुलिश पैटर्न बना हुआ है और स्टॉक ने अपनी 123 की जो रेजिस्टेंस है उसको ब्रेक करने की तैयारी कर ली है, तो आपको इसमें आप देखोगे स्टॉप लॉस लगा लेना है 98 का। तो 98 के स्टॉप लॉस के साथ इसमें खरीदारी करें। उन्होंने इसका टारगेट दिया है 125 का पहला टारगेट है। ये टारगेट अचीव होते ही सेकंड टारगेट 136 का देखने को मिलेगा। तो बिल्कुल इस लेवल पे खरीदारी करनी चाहिए और 136 के टारगेट के साथ आपको बने रहना है, 98 का स्टॉप लॉस लगाना है। तो बिल्कुल देख सकते हो कि स्टॉक 122 तक आ चुका है, तो आने वाले इसमें 136 तक जा सकता है। तो बहुत ज़्यादा इस समय बुलिश दिखाई दे रहे हैं मार्केट एक्सपर्ट स्टॉक को लेकर। और उसके पीछे वजह है सरकार ने ग्रीन एनर्जी सेक्टर के लिए बहुत सारी नई अनाउंसमेंट की है। सरकार हर साल 50 गीगावाट के नए टेंडर जारी करने जा रही है। ऐसे में बहुत सारा निवेश की जरूरत पड़ेगी और ये कंपनी ग्रीन एनर्जी सेक्टर को फाइनेंस प्रोवाइड करती है और ऐसे में जितनी फाइनेंशियल कंपनियां वो काफ़ी अच्छा कर रही है। आप आईआरएफसी को भी देख सकते हैं, ये रेलवे को फाइनेंस प्रोवाइड करती है, रेलवे के लिए भी सरकार बहुत सारी अनाउंस कर रही है, तो वो स्टॉक भी रॉकेट बन चुका है और ग्रीन एनर्जी के सेक्टर के लिए भी सही संभावना है। ये दोनों कंपनियाँ अपने अपने सेक्टर की एक तरह से देखें तो मोनोपोली बिजनेस करने वाली कंपनी है और इसीलिए दोनों कंपनियाँ कमाल कर रही है। और इसमें आप देख लो कि जो प्राइस आईपीओ की थी दोनों की लगभग सेम ही थी। आईपीओ लाया गया था आईआरएफसी का छब्बीस रुपये का और आप देख लो कि वो स्टॉक उसके अभी रॉकेट बन चुका है। इसका आईपीओ भी बत्तीस रुपये में दिया गया था।
इसमें तुरंत आया, उसमें समय लगा वो प्राइस बढ़ने में, लेकिन दोनों एक तरह से काम कर रहे हैं और देख सकते हो कि काफ़ी अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं। अब हमारे सामने दिसंबर के शेयर होल्डिंग पैटर्न आ चुका है, म्यूचुअल फंड की होल्डिंग हमारे सामने है, तो जिनका निवेश 1000 करोड़ से ऊपर है उसी को डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे Nippon India banking financial service ने 5100 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है। H D F C multi cap fund ने यहाँ पे 11,000 करोड़ का बड़ा इन्वेस्टमेंट किया है। इसके अलावा H D F C business cycle fund ने 2800 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है। D S P equity opportunity fund ने यहाँ पे 10,387 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है। कोटक एल्स टैक्स सेवर ने 4,600 करोड़ का निवेश किया है। D S P else tax saver fund ने 13,000 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है। Kotak infrastructure and economic reform fund ने 1,300 करोड़ का निवेश किया है। Kotak multi cap fund regular ने यहाँ पे 8,000 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है। कोटक बिजनेस साइकिल फंड ने 2,400 करोड़ का निवेश किया है। एडलवाइज मिड कैप फंड ने 4,600 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है। Kotak pioneer fund regular growth ने 2,000 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है। इसके बाद अगर आप देखें तो Kotak India equity contra fund ने 2,200 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है। फिर एडलवाइज फ्लेक्सी कैप फंड ने 1,500 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है। Edelweiss large and mid cap fund ने 2,600 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है। इसके बाद अगर आप देखें तो बड़ौदा बीएनपी परिबास ने 1500 करोड़ का निवेश किया है। कोटक इक्विटी अपॉर्चुनिटी फंड ने 17,000 करोड़ का बड़ा इन्वेस्टमेंट किया है। बड़ौदा बीएनपी परिबास ने 3,600 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है। Baroda BNP Paribas small cap fund ने 1,100 की खरीदारी की है। सुंदरम मल्टी कैप फंड ने 2,300 करोड़ का निवेश किया है। उसके बाद अगर आप देखें तो कोटक फ्लेक्सी कैप फंड ने 44,000 का ज़बरदस्त निवेश किया है। कोटक बैलेंस एडवांटेज फंड ने 15,000 करोड़ का भारी भरकम निवेश किया है। फिर L I C mutual fund large and mid cap fund ने 2,400 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है। कोटक इक्विटी सेविंग फंड ने 4,100 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है। फिर सुंदरम मिड कैप फंड ने 9,000 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है। बंधन स्मॉल कैप फंड ने 3,000 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है। Nippon India power and infra finance का 3,400 करोड़ का इन्वेस्टमेंट है। उसके बाद देखें तो Nippon India small cap fund ने 44,000 करोड़ का ज़बरदस्त निवेश किया है। आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल की तरफ से देखें तो 5,100 करोड़ का इन्वेस्टमेंट है। ICICI Prudential equity fund regular ने 1,600 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है। यूटीआई बैंकिंग फंड का 1,000 करोड़ का इन्वेस्टमेंट है। महिंद्रा बंधु लाइफ का 2,600 करोड़ का निवेश है। Aditya Birla Sun Life PSU का 1,900 करोड़ का निवेश किया है। महिंद्रा बंधु लाइफ का 2,500 करोड़ का निवेश है। तो ये क्लियरली समझ सकते हो। इसमें जो सबसे बड़ा इन्वेस्टमेंट हुआ वो कोटक बैंक की तरफ से हुआ। कोटक के अलग अलग म्यूचुअल फंड ने बहुत ज़बरदस्त निवेश किया यहाँ पे। उसके बाद एक तो बंधन बैंक का भी निवेश अच्छा है, बड़ौदा बीएनपी परिबास का भी निवेश अच्छा है, लेकिन जो सबसे भारी भरकम निवेश किया है वो आप क्लियरली देख सकते हो कि यहाँ पे कोटक बैंक की तरफ से हुआ है।
अब यहाँ पे देख लो, इसके एक बार हम पीवट लेवल को चेक कर लेते हैं। यहाँ से गिरावट हुई तो वन हंड्रेड थ्री का पहला सपोर्ट है, ये टूटा तो नाइन्टी सिक्स तक स्टॉक जाएगा। बड़ी गिरावट हुई तो नाइन्टी टू तक जाने की संभावना। पॉजिटिव माहौल बना तो वन हंड्रेड फिफ्टीन का फर्स्ट रजिस्टेंस है, ये ब्रेक हो चुका है। सेकंड रेजिस्टेंस वन हंड्रेड नाइनटीन का, इसको भी ब्रेक कर लिया है। अब तीसरा रेजिस्टेंस वन हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स का है, तो बिल्कुल बुलिश जोन में स्टॉक है। ऐसे में लॉन्ग टर्म का नजरिया लेकर निवेश करें, आने वाले समय ये आपको मालामाल कर देगा। यानी मुझे लग रहा है कि आने वाले तीन सालों में ये फाइव हंड्रेड का टारगेट आपको दिखा सकता है। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर बारे ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जो कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.